सो साल तक भी आपको घुटने बदलवाने नहीं पड़ेंगे अगर आप यह पांस टिप्स अपना लेंगे तो यह आपका घुटना यह ऊपर की हड़ी यह नीचे की हड़ी यह आपका डिस्क जो घुटनों के बीच में होती है इसमें ग्रीस भरा होता है यह आपका कुरूसिफों लिगमेंट यह लेटर लिगमेंट यह यह मीडियल लिगमेंट यह आपका टखना पटेला जी से कहते हैं यह आगे की मास पेशी इन सब की शुरुच्छा कैसे करनी है मां आपको पांच मेंट बताता हूं एक MBBS MD डॉक्टर होने के नाते मां आपको बताता हूं उनका खानपान जिम्मेदार होता है फिर घुटने के लिए क्या एक्सिसाइज करनी है मां आपको एक्सिसाइज भी बताऊंगा जिसे कि आपके घुटने 100 एयर सक हेल्दी रहे वह चार इंपोर्टन इस्पेशल एक्सिसाइज बताऊंगा पहले आपको बताता हूं पहला नमक सफेद नमक ना खाएं इसे बदले में सिंधा नमक जो ब्राउन साल्ट आए रोक साल्ट एक आएं फिर मैदा मैदा ना लें ट्रांसफेट ना लें और फिर ज्यादा वाई वर्दक चीज़ ना लें जैसे उड़द है राजमा है सफेद छोले हैं मतर हैं पनीर पाग परपी है तो मैरे पहला प्रेंट आपको बताए कि क्या ना हैं अब मैं दूसरा प्रताता हूं फिर क्या खाएं ऐसा क्या खाएं जिसे कि हमारे हंड्र इस तक यह तो तीन घर में लाके रखने सो ग्राम मेथी, पचास ग्राम काला जीरा, बीस ग्राम अज्वाइन, इनको थोड़ा सा भून के जिससे कि उनकी माश्चर उड़ जाए, थोड़ा सा भून के उनको पीस लें, फिसके एक एक चमस सुबह शाम नवाय पाने के साथ लेनी है, यह आपको घुटनों की सो साल तक शुरक्षा करेगी, इन तीनों का मिक्सरे बड़ा फैदेबन रहेगा, सारी वायू खतम जाएगी, फिर जो यह हल्दी है, थोड़ी से एक कटोई दूद में उबालके, थोड़ी हल्दी लेनी है, अदर्वाइस, आपको दूद दही बहुत जादा नहीं लेना, दही तो ल मिलेगी, उससे आपके घुटनों का ग्रीस, यह ग्रीस मना रहेगा, डिस्क आपको बड़ी हल्दी रहेगी, डिस्क थैंक यू बोलेगी, और कभी आपको दिक्कत नहीं आएगी, अदर्वाइस, आप खाने में जादा दूद दूद दही का जादा उप्योग ना खरें, दवाई का रूप में एक चमश हल्दी डाल के एक काटोरी या आदर ग्लास दूद लेलें, बाकि यह वंश लोचन, वंश लोचन बड़ाई अच्छा रहता है, यह कैल्शम का बहुत बड़ा सोर्स है, कैल्सियम, फोस्पोरस, मैगनीशम, सिलीनियम, जो सारे बड़े सारे मिनरस होते हैं इसके अंदर, तो एक चमश सुबशा मैंसे खा सकते हैं, चमागी खालें, बड़ा अच्छा होता है, यह ध्यान रखें, फिर और उसके अलावा, खाना समय रहते ही खालें, रात हो जल्दी खालें, सुब़ा सा लेट खाएं खाना, फिर ऐलोवेरा का उप्य जज हों, इंजीनियर हों, एडवोकेट हों, आईटी परसनेल हों, कोई भी हो, जिनको दिन पर बैठे रहना है, अगर तो बैठने थे समय पैरों को लटका के ना बैठें, कुरसी उची ना हो आपकी, देखिए कुरसी पहली बात नीची रखें, फिर ऐसे एक पट्री रख जो उची-उची एडी के जूते चपल हैं, यह आपके घुटनों को ले बैठती है, यह उची एडि, यह उची एडि हैं, यह गुटनों का लिए दुष्मन है, इसके बदले में, फ्लेक्सिबल सोल वाले स्लिपर्स और फ्लेक्सिबल सोल वाले शूज पहने, जिससे की तक काउंटिंग करनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ऐसे दिन में तीन बार करनी है आपको इससे साइज, इससे रहे सेक्सिजाइज करें, दोनों हुटनों को थोड़ा उंचा पैर करके करें, यह तो आप ओफिस में भी कर सकते हैं, सुबह, पीछे की जो मसेलिसे हैं, और पीछे के ligaments है, इनको हम कैसे healthy राएं, cruciform ligaments और पीछे की mass движिया, इनके लिए ऐसे करके पैर को, फिर 10 बार हमें पैर चलाना है, ऐसे एक, दो, तीन, चार, इस ऐसे, ऐसे चलाना है, अब हम, जो side वाले ligaments है, lateral ligaments हैं, lateral ligaments, इनके शुफर, अच काउंटिंग करें एक दो तीन चार ऐसे दस तक काउंटिंग करेंगे इससे आप लेटर लिगमेट्स हेल्दी वायते हैं और थेंक यू बोलते हैं फिर मीडियल लिगमेट्स जोते हैं इनकी शुरक्षा कैसे इसके लिए साइडों पर से दबाएं करसके और घुटनों को बहा करते हैं चाह किलमेट्स की शाम को धाई गंटे सुबह करते हैं इसके लाबा पांच मी और लास्ट चीज में बता रहा हूं आपको सुबह साड़े-चार बे उठके दो घंटे योग करना है दो घंटे योग करेंगे तो घुटनों के बीच में जो क्रिस्टल से महा हो जाते क्रिस्टल वाश आउट हो जाएंगे जो आपके चलने फिरने में कटकट की यवाज आती और जो दिक्कत हो जो ग्रीस बनने लग जाए और जो फ्री रैडिकल से वाश आउट हो जाए उसलिए तो एक घंटा कपाल भाति प्राणा हम करना है मैं एक डॉक्टर हूँ मैं एक योगी भी हूँ मेरी बड़ी सारी वीडियो है इस पर जगदंबा वीडिकर यूट्यूब चैनल पर किसी भी बिमारी को चाहिए डाइबेटीज हो मुटापा हो ब्लड़ पेशर हो कब्ज हो उसो कैसे हम अपनी लाइफ शेल्ट ही करके ठी कि अगर यह पांच काम आपना लेंगे तो जीवन भर कभी आपको नीर रिप्लेस्मेंट की नोबत नहीं आएगी बस यह काम जितना जल्दी आप शुव कर लेंगे उतना अचरेगा और आगे से मेरे यूट्यूब चैनल को जगदंबा वीडिकरों से सब्स्राइब भी करे वही लाकरों लोग देधे हैं यूटूब ने थो मुझी सिल ओर भी देया है हे सन्दे को मैं चार से पांच ठिर जो भी आपके हमदें हमें संडूंस इस एंडिया रखे संडी 105 और हर संडी को चान को शाम maior और मैं सबलों को दोने कि अपंड़ाय को लिए वीडियो को शेर भी करें जैसे कि सब लोगी सा फैदा उठाएं, थैंक यू